व्रित की पाठों की श्रंकला में हमने आपसे व्रित के विभिन बंगो से आपका परिचे करवाया कुछ परिभाशाएं आपको बताएं और इसी संदर्व में हमने कुछ प्रमे सिद की और पिछले पाठ में हमने इसी श्रंकला में आपका परिचे करवाया था एक चक्रिय चतरभुच से चक्रिय चतरभुच के संबंद में हमने आपको बताया था कि एक चक्रिय चतरभुच वे होती है जिसमें कि उसके सभी शिर्ष एक वृत पर हो अर्थात किसी चतरभुच को चक्रिय चतरभुच तब कहा जाता है जब इसके चारों शेश एक वृत पर स्थित हो ये तो बात होई चक्रिय चतरभुच के परिभाशा की आप ये तो जानते हैं कि कोई भी अगर हम चत्रभुज ले उस चत्रभुज के सभी कौनों में क्या विशेश्टा होती है किसी भी चत्रभुज के सभी कौनों में ये विशेश्टा होती है कि इनके कौनों के मापों का योगफल तीन सो साथ हंश होता है पर यहां हम बात कर रहे हैं एक चक्रिय चत्रभुज की एक चक्रिय चत्रभुज में इसके अतिरिक्त भी विशेश्टा होती है ये विशेश्टा क्या है आईए इसको जांच कर देखें ये लिए हमने एक चक्रिय चत्रभुज PQRS इस चत्रभुच के हम ये कौन S और Q को अलग कर देते हैं यदि हम कौन S को कौन Q पर लगा कर देखें अब क्या देखते हैं कि इन दोनों कौनों को रखने से एक हमें रेखिया युगम मिल जाता है तो इस से क्या हम ये कह सकते हैं कि इस चक्रिय चत्रभुच के कौन Q और कौन S के माप का योग एक सो असी अंश है जी हाँ इसी तरह की क्रिया से हम ये भी सिद्ध कर सकते हैं कि कौन P और कौन R के मापों का योग भी एक सो असी अंश ही होगा तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ये एक विशेष्टा है चक्रिय चत्रभुच के जी हाँ चक्रिय चत्रभुच के सम्मुक कोनों के किसी भी योगं का योग 180 अन्शो होता है वास्तव में ये तथ्य चक्रिय चत्रभुच के बारे में एक बहुत ही महत पुरुण तथ्य है और इसको हम एक प्रम्य के रूप में लेते हैं चलिए इस प्रम्य को सिद करके देखें, हमें दिया गया है एक वृत C-O-R, याद है ना आपको, C-O-R से हमारा मतलब है कि इस वृत का केंद्र O है और त्रिजय R है, इस वृत में एक चक्रिय चत्रभुज A, B, C, D बनी हुई है, हमने सिद करना है कि इस चक्रिय और कौन B और कौन D का योग, योग से हमारा मतलब है इनके मापों का योग, 180 अन्श्व होता है, इसे सिद करने के लिए चलिए हम एक चत्रभुज, चक्रिय चत्रभुज A, B, C, D लेते हैं, इस A, B, C, D, चक्रिय चत्रभुज में हमने सिद करना है कि कौन A, योग कोन C, यह एक सौसी अंच है और यह भी सित करना है कि कौन B यो कौन D एक सौसी अंच है यह सित करने के लिए हम एक रचना करते हैं इस रचना में आएए B को वृत के केंद्र से मिला दें यह वृत का केंद्र है O तो B O को मिला देती है और इस तरह D O को मिला देती है यह मिलाने से हमें एक कौन केंद्र पर मिल गया यह इसको कह देते हैं हम कौन एक और दूसरा कौन बन गया यह इसको हम कह देते हैं कौन दो यह तो आप जानी चुके हैं कि कौन एक जो केंद्र पर बना है इसको हम चाप B C D की माप भी कहते हैं और कौन दो चाप D A B की माप है अब चलिए यह देखें कि इन कौनों का चक्रिय चित्रभुच के कौनों से क्या संबंद है कौन एक चाप B C D ने बनाया वृत के केंद्र पर चाप B C D ने वृत पर कौन बनाया B A D अर्थाथ कौन A आप रम्हें पढ़ चुके हैं पहले कि कोई भी चाप जो कौन केंद्र पर बनाती है उसका माप उसी चाप दोरा निर्मित कौन जो वृत पर बनता है उससे दो गुना होता है तो हम यह कह सकते हैं कि यह हो गया दो गुना कौन A चाप D A B कौन बना रही है केंद्र पर दो और यही चाप वृत पर कौन बना रही है B C D अर्थाथ C फिर वही प्रमिया केंद्र पर बना कौन वृत पर बने कौन से दो गुना होता है जबकि दोनों ही कौन एक ही चाप से निर्मित हो तो यह भी हो गया दो गुना अब यदि इन दोनों का हम योग कर दें तो कौन एक जमा कौन दो बराबर हो गया दो गुना कौन A जमा कौन C अर्थाथ कौन A और C का योग का दो गुना बराबर हो गया कौन एक और दो के योग के बराबर अब कौन एक और दो का योग क्या है? ये पूरा कौन बन गया? अर्थात इसको हम कहेंगे तीन सो साथ हंच ये बराबर हो गया दो गुना कौन ए योग कौन सी तो क्या इससे हमें मिला कि कौन ए योग कौन सी बराबर एक सो सी अर्थात इन समुक कौनों का योग फ़ल इनकी मापों का योग फ़ल एक सो सी अर्थात इनकी मापों का योग फ़ल एक सो सी अर्थात इनकी मापों का योग फ़ल एक सो सी अर्था गया यदि हमने बी ओ और ओ D को ना मिलाकर A, O और O, C को मिलाया होता, तो हमें यही तथ B और D के लिए मिल जाता, तो हमने देखा यहां पर, एक बार फिर वही बात, कि जब भी हम एक चक्री चत्र बुझ लें, तो उसके समुक कोनों के मापों का योगफल 180 अन्श होता है, यह तो थी एक विधी इसको सि करें, हमने चक्री चत्र बुझ ली A, B, C, D, पहले हमने केंदर का प्रियोग किया था, अब हम केंदर का प्रियोग नहीं करते हैं, हम A, C को मिला देते हैं, और B, D को मिला देते हैं, आपने प्रम्या पड़ रखी हैं, कि ये कौन जो के चाप B, C, निर्मित कर रही है वृत पर और ये कौन जो वही चाप वृत पर फिर निर्मित कर रही है, ये दोनों कौन बराबर होंगे, सुविधा के लिए हम इसको लिख देते हैं, एक और दो, तो कौन एक बराबर गया कौन दो, साथ ही साथ, और कौन से ऐसे कौन बन रहे हैं, जिनके के माप बराबर है, ये एक और दो बराबर हो गया, हम सिद्ध ये करना चाहते हैं, कि इस कौन की माप योग इस कौन की माप बराबर है, एक सो असी अंच, अब लेते हैं हम इसके बाद ये कौन, ये इस को तीन कह देते हैं इसको चार कह देते हैं, कौन तीन बराबर कौन चार, क्यों, चाप A, B ये कौन और ये कौन दोनों वृत पर निर्मित कर रही है, इसलिए तीन और चार बराबर हो गाई, अब ज़रा देखिए आप त्री भूच अब बी की और, इसके तीनों कोनों का योगफल कितना होगा अर्थात कोन दो योग कोन A, B, C योग कोन चार ये हो गया 180 अंच दो और चार बरावर हैं एक और तीन के दो बरावर एक के, चार बरावर तीन के तो हम ये लिख सकते हैं कोन दो की स्थान पर एक कोन A, B, C कोन चार के स्थान पर कोन तीन तो ये भी तो एक स्थासिंश हो गया इसके स्थान पर एक क्योंकि ये बरावर है चार के स्थान पर तीन क्योंकि ये बरावर है अब एक और तीन अगर मिला के हम देखें तो पूरा कौन बन जाता है A, D, C A, B, C, कौन दूसरा एक और तीन को मिला के देखा हमने तो यह पूरा कौन मिल गया हमें अब क्या मिला हमें इस कौन और इस कौन का योगफल एक सो असी अंश इसी तरह हम कौन D, A, B अर्थात कौन A और कौन B, C, D यानि कौन C इन दोनों के मापों का योगफल भी यह दिखा सकते हैं कि यह एक सो असी अंश है तो इस तरह हमने दो विद्धियों से यह दो सिद कर दिया कि एक चक्री चत्रभुज में समुक कौनों के योगम के मापों का योग एक सो असी अंश होता है अब प्रशन यह उठता है कि क्या इसका विलोम भी सत्य है विलोम से अभी हमारा आप भी पराए कि यदि एक ऐसी चत्रभुज हमारे पास हो जिसके समुक कौनों के किसी भी योगम का योगफल एक सो असी अंश है तो क्या ये चत्रभुज चक्रिय होता है हम ये कह रहे हैं कि ये चत्रभुज चक्रिय होता है इस तथे की जांच के लिए आईए हम लेते हैं एक चत्रभुज A, B, C, D इस चत्रभुज में हमें ये बताया गया है कि इन दो कौनों का योगपल, इनकी मापों का योगपल 180 अंश है, अर्थात कौन B, योग, कौन A, D, C, वराबर 180 अंश है, A, D, C, अर्थात कौन D. अब हमने ये सित करना है कि A, B, C, D एक चक्रिय चतरभुच है, ये तो आप पहले ही जान चुके हैं कि जब भी हमारे पास तीन असर्रेक बिंदु हों, तीन असर्रेक बिंदु हों में से होकर एक और केवल एक ही वरित जाता है, तो इस चतरभुच में A, B, C, इन तीन बिंद को अगर हम देखें, इन को देखने से हम ये कह सकते हैं कि A, B, C में से होके जाने वाला एक और केवल एक ही वरित होगा, अब इन में से तो एक वरित हो गया निश्चित, अब प्रशन आता है D का, हमने सिद ये करना है कि ये वरित जो A, B, C में से होके जाता है, वो D में से भी होके जाएगा अब ये वृत जो हम बनाते हैं CD के संदर्व में हम ये कह सकते हैं कि ये वृत के तीन स्थितियां हो सकती है या तो ये DC को किसी एक बिंदू D1 पर काट देगा या फिर ये वृत CD को बढ़ाने से कहीं बाहर वाले बिंदू पर काट देगा अर्थात ये D2 बिंदू हो गया या फिर D में से होके जाएगा इन तीन के अतिरिक्त कोई और संभावना नहीं है तो चलिए पहली संभावना को लेते हैं कि यदी वृत जो वो ABC में से होके जाता है वो D1 में से भी होके जाता है तो उस स्थिती में A, B, C, D1 एक चक्रिय चत्रभुच बन गई सीधी बात है यदि वृत A, B, C में से होके और D1 से जाता है तो ये चक्रिय चत्रभुच कहलाएगी अभी अभी हमने एक प्रम्य सीखी जिसमें के हमने देखा कि चक्रिय चत्रभुच के सम्मुक कौनों का योगफल होता है 180 उन्च तो मैं ये कह सकता हूँ कि अगर ये है तो इन दो कौनों का योगफल 180 उन्च होगा परन्तु हमें दिया हुआ कि कौन B योग कौन A, D, C, 180 तो इसका भी प्राइए हुआ के कौन B, यो कौन ADC, बराबर कौन B, यो कौन AD1C, B, सांचाय दोनों में, तो इससे हमें मिल जाएगा कौन ADC, बराबर कौन AD1C, चलिए आख रिजी को देखें, हमें मिलाया है के कौन ADC, बराबर है कौन AD1C, AD1C के, त्रीभुच AD1 में, ये हैं बाहिया कौन, और ये हैं सम्मुक अंते कौन, तो ये कौन इसके बराबर नहीं हो सकता है, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं पहले, कि किसी भी त्रीभुच का बाहिया कौन, उसके त्रीभुच के दूरस्त अंते कौन से बड़ा होता है हमेशा अर्थात, ये कौन तो होता है, इन दो कौनों के योग के बराबर, तो ये इसके बराबर हो ही नहीं सकता तो इसका भी पराइए ये हुआ, कि D1 लेने पे, हमें एक ऐसा तथ्य मिलता है, जो के हमारी धारनाओं के अनुरूप नहीं है तो ये तो संभव है नहीं के वृत, D1 में से होके जाए, अब लेते हैं हम दूसरी संभव ना, अब ये वृत ABC में से होके जो जाता है, हम ये कहते हैं कि वो D2 से होके जा रहा है, तो A, D2 को मिला देते हैं, अब हमें मिल गी चतरभुच, A, B, C, D2 इस चतरभुच में, फिर वोई बात, कौन B और कौन A, A, D2, C, ये एक सौसी अनुच होने चाहिए, इस कौन के माप का योग और इसकी माप का योग, इसके साथ दोनों का, ये एक सौसी अनुच होना चाहिए तो बिलकुल इसी तरह जैसे पहले हमें मिला था, हमें ये मिलेगा कि कौन A, D2, C, ये बराबर आ जाता है, कौन A, D, C के? कैसे? ये कौन, योग ये कौन, दोनों कोनों का योग पर मापों का, एक सौसी अनुच, इसका और इसका माप एक सौसी अनुच, तो ये कौन बराबर हो गया? अब त्री भुच को देखिए, A, D, D, D को, A, D, D, 2, इस त्री भुच में ये बाहिय कौन? और ये दूरस्थ अन्ते कौन? ये कौन सदेव इस से बड़ा होगा? तो ये भी संभव नहीं है, तो हमने ये देखा इस तर्प द्वारा कि A, B, C में से होके जाने वाल अवरेथ ना तो D, 1 में से जा सकता है, ना D, 2 में से जा सकता है, तो तीसरी संभव नहीं क्या ली थी हमने? कि ये D में से होके जाएगा? तो इस सिद्ध हो गया कि A, B, C, D एक चक्रिय चतरपुच है. हमने D, 1 और D, 2 को लेते होई ये सिद्ध कर दिया कि ऐसा संभव है नहीं, तो त इस तरह हमने प्रम्य पड़ी, उसका विलोम सिद्ध किया, अब हम चलते हैं आगे कि इन दो तत्यों के आधार पर कुछ एक समस्या लेने के लिए. सबसे पहली समस्या हम ये लेते हैं, कि सिद्ध कीजिए कि किसी चक्रिय चतरपुच के कौनों के सम्धिभाजकों के द्व द्वारा बना चतरपुच भी चक्रिय होता है. ठीक से समझ लीजिए कि किसी चक्रिय चतरपुच के कौनों के सम्धिभाजकों द्वारा बना चतरपुच भी चक्रिय होता है. आईए इसकी आकरिती देखें. हम लेते हैं एक चतरपुच, चक्रिय चतरपुच A, B, C, D. A, B, C, D, इस चक्रिय चत्रभुज में कौन D का संदिभाजक है, D, R, Q, A, कौन A का संदिभाजक है, A, P, Q, B का संदिभाजक है, B, P, S, C का संदिभाजक है, C, R, S. इन चार कौनों के संदिभाजकों ने बना दी एक चत्रभुज यहां पर, अब सिध हम यह करना चाहते हैं, कि यह चत्रभुज भी एक चक्रिय चत्रभुज होगी, याद कीजिए, एक चत्रभुज को चक्रिय चत्रभुज कब कहते हैं, पहले तो एक परिभाशा थी, कि उसक चारों शीर्ष चक्र में वृत्पर होने चाहिए एक ही वृत्पर स्थित होने चाहिए पर तर्क द्वारा हमने ये सिद किया कि यदि किसी एक चत्रभुच के सम्मुख कोनों के युगों के मापों का योग 180 अंश हो जाए तो वे चत्रभुच एक चक्रिय चत्रभुच हो ज सम्मुख कौनों के युग्मों के मापों का युगफल एक सो असी अंशोना चाहिए ये कौन और यहां से हम लेते हैं कि ये कौन ये कौन सारे ही कौनों के आधे हैं जैसे हमने लिया ये कौन इसको एक लिख देता हूं कौन एक बरावर है आधा कौन सी कारण ये सम्दी भाज़क है कौन C का फिर ले लेते हैं ये कौन दो कौन दो आधा कौन B C कौन से हमारा भी पराय है ये चत्रभुच A, B, C, D का कौन और B चत्रभुच A, B, C, D का कौन इसी परकार ये कौन इसको कह देते हैं तीन कौन तीन आधा है कौन D का और ये कौन चार ये है आधा कौन A का अब यदी हम इन सब का योग कर दें तो हमें मिला कौन एक, जमा कौन दो जमा कौन तीन, जमा कौन चार इन चारो कौनों का योग बराबर आधा कौन A, जमा कौन B, योग कौन C और योग कौन D ये हम आज के प्रोग्राम के शुरू में भी हम आपको बता चुके हैं कि किसी भी चत्र बुच के चारो कौनों का योग पल तीन सो साथ हंच होता है तो ये हो गया तीन सो साथ हंच अब ये तीन सो साथ हंच का आधा हो गया एक सो असी हंच अर्थाथ कौन एक, दो, तीन, चार, ये चारों कौन बनके हमें देते हैं एक सो असी हंच चलिए आप जरा त्री भुच को देखें S, B, C त्री भुच पहले लेते हैं इस त्री भुच में कौन एक, जमा कौन दो और इसमें योग कर देए ये वाला कौन इस कौन को हम कह लेते हैं पांच तो कौन एक, योग दो, योग पांच, त्री भुच के कौन है? योग यहाँ वाला कौन, P, Q, R लिख देते हैं इसको, ये भी एक्स त्री भुच, त्री भुच, A, Q, D के कौन? अब क्या देखते हैं हम? कौन एक, दो, पांच, चार, तीन, P, Q, R इसको आप कौन छे भी लिख सकते हैं अगर आप चाहें तो तो ये छे कौनों का योग फल तीन सो साथ अंच हो जाता है लेकिन इसमें से कौन एक, दो, तीन और चार का योग आ रहा है, एक सो असी अंच तो इन दो कौनों का योग फल कौन पांच और कौन P, Q, R का योग फल आ गया, एक सो असी अंच ये चारों योगों का कौनों का योग फल एक सो असी अंच, इन छे कौनों का योग फल तीन सो साथ अंच तो इन दो कौनों का योग फल हो गया, एक सो असी अंच हमने सिद्ध किया कि इस चत्रभुच PQRS में सम्मुख कोनों के जो यह युग्म बनता है इनके मापाउं का योगपल है 180 अंश तो सीधी बात है कि इनका मापाउं का योगपल भी 180 अंश हो जाएगा क्योंकि सारे मिलके तो बनते हैं 360 अंश तो यह चत्रभुच कैसी बन गई यह चत्रभुच होगी एक चक्रिय चत्रभुच तो इस तरह हमने एक समस्या तो हल कर ली चलिए एक और समस्या लेते हैं इस समस्य में हम लेते हैं कि हम सित करना चाहते हैं कि सित कीजिए एक चक्रिय सम लंब चतर भुज सम दिवाहू होता है याद है ना सम लंब चतर भुज से हमारा क्या भी पराय होता है सम लंब चतर भुच जिसकी दो भुजाएं समानतर होती है और दो भुजाएं असमानतर होती है तो हम लेते हैं कि एक चक्री है सम लंब चतर भुच A, B, C, D अब क्योंकि ये सम लंब चतर भुच है इसलिए A, D समानतर है, B, C A, B, C, D एक चक्रिय चत्रभुज है इसलिए कौन B योग कौन D बराबर 180 A, D समानतर B, C के समानतर रेखाओं को तरियक रेखा काट रही है D, C तरियक रेखा के A की और बने अंते कौनों के मापाओं का योगफल हो गया 180 ये तो वो तथ्थे लिखती है हमने जो के हमें आकरिती से मिल रहे सिद्ध हमने ये करना है के A, B, C, D एक ऐसी समलम चत्रभुज है जिसमें A, B बरावर है D, C हमारा धय है A, B बरावर D, C सिद्ध करने का इन दो तथ्यों को अगर हम देखें तो हमें मिलता है कौन B, यो कौन D, बरावर कौन D, यो कौन C D और D सांधर, सांधर होने के बेज़ाओ कारण ये दोनों कट गए, तो कौन B बरावर आगया, कौन C ये कौन इसके बरावर आगया परन्तु हमने तो सिद्ध ये करना है कि A, B बरावर D, C तो आएए, दो त्री भुजों का निर्मान करते हम एक त्री भुज ले लिए, जिसमें कौन C आया दूसरी त्री भुज ले लिए हमने हमने लिए दो त्री भुज, A, B, C और त्री भुज, A, B, C के साथ D, C, B इन दो त्री भुजों को अगर हम देखें ये कौन और ये कौन बरावर हैं दोनों के A, B, C का कौन A, B, C और त्री भुज, B, C, D का कौन B, C, D बरावर है ये कौन इस कौन के बरावर है क्यों बरावर है चाप B, C निर्मित करती है कौन B, A, C बिन्दू A पर और वही चाप निर्मित करती है कौन B, D, C बिन्दू D पर इसलिए एक ही चाप तरह वृत पर निर्मित कौन बराबर होते हैं तो ये कौन बराबर हो गया है और त्री भुज A, B, C और D, C, B में भुजा B, C सांजी है तो दो कौन और एक भुजा एक तरी भुज की उसके संगत कौन और भुजाओं के बराबर हो गई तो ये दो तरी भुज कैसे हो गए ये हो गए सरवांग्शम यदि दो तरी भुज सरवांग्शम हो तो उनकी संगत अंग बराबर होती अर्थात A, B, बरावर D, C यही हम सिद्ध करना चाहते थे तो यह सम्लम्ब चत्रभुच जो के चक्रिय है यह हमने सिद्ध किया एक सम्द्वी बाहू हो की और यह तथे हमेशा सत्थे यह तथे तथे सत्थे हो गया कि यदि एक सम्लम्ब चत्रभुच एक वरित में बनाई जाए यानि चक्रिय हो तो वे सम्द्वी बाहू होती है इससे अगले पार्ट में हम बात करेंगे एक वरित और उसकी संगामी रेखाओं की